नमस्कार दोस्तों, ये video editorial compilation for mains का पार्ट है। आप प्लेलिस्ट में जाके एडिटोरियल की वीडियोस पेपर वाइज और टॉपिक वाइज देख सकते हो। और अगर आप दिसंबर 2019 के बाद की वीडियोस को देखना चाहते हो तो वीडियो के नीचे मौजूद ज्वाइन बटन की सहायता से आप मेंबरशिप को ज्वाइन कर सकते हो। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं।
पेपर टू से इस टॉपिक से आप इस टॉपिक को जोड़ सकते हैं, इस आर्टिकल को जोड़ सकते हैं। तो आइए बात करते हैं Water Security के बारे में। देखिए, फ्लड प्लेन्स और फॉरेस्ट एक्विफर्स, जंगल के नीचे जो जमीन है वहां पर जो पानी पाया जा रहा है, जो एक्विफर में पानी है, वो सबसे ज़्यादा और अच्छे सोर्स हैं नेचुरल मिनरल वाटर के। अनपोल्यूटेड बल्क वाटर है वो। हमारी फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन ने जुलाई में अनाउंस किया कि सरकार 2024 तक जल जीवन मिशन के तहत हर हाउस होल्ड को पाइप्ड वाटर प्रोवाइड करवाएंगे। ये काफ़ी कॉस्टली होगा, फ्यूटाइल एक्सरसाइज होगी। 70% इंडिया का जो सरफेस वाटर है, रिवर्स या लेक्स का या ग्राउंड वाटर का, वो पोल्यूट हो चुका है। अगर इतनी बड़ी मात्रा में हम लोगों को पाइप्ड वाटर पहुंचाना चाहते हैं तो बहुत कम फ़ायदा होने की संभावना है। जो सरफेस या ग्राउंड वाटर है वो डोमेस्टिक यूज़ के लिए फिट नहीं है। इंडियंस को या तो आरओ का इस्तेमाल करना होगा या फिर वो जो पोल्यूटेड वाटर है उसका ही इस्तेमाल करते रहेंगे, और ऐसा कोई भी प्रोग्राम इंडिया के लिए बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंसिव होने वाला है। देखिए, जो पाइप्ड वाटर है वो या पानी जो है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा कि हम लोगों को अनपोल्यूटेड वाटर सोर्सेज से बचाएं, या फिर इंडिया को बहुत ही अनहेल्दी पानी पीना होगा या आरओ वाटर का इस्तेमाल करना होगा जो बहुत महंगा पड़ेगा। कुछ ही अनपोल्यूटेड सोर्स रह गए हैं पानी। फ्लड प्लेन्स जो नदी के किनारों की जमीन है वहां पर जो पानी पाया जा रहा है, या फिर जो जंगल हैं उनके जो फॉरेस्ट ट्रैक्ट्स हैं उनके नीचे का जो एक्वाफर है वहां पर जो पानी है वो अभी तक साफ कहा जा सकता है, और इस पानी को हमें प्रोटेक्ट और कंजर्व करना होगा। देखिए, एक यमुना पल्ला फ्लड प्लेन स्कीम लॉन्च की गई थी दिल्ली में 2009 में, जिसे दिल्ली जल बोर्ड ने हाथों हाथ लिया क्योंकि इसके जरिए दिल्ली के मिलियंस ऑफ लोगों को क्वालिटी वाटर प्रोवाइड करवाया जा सकता था। जो लोकल और sustainable river flood plain scheme है उसके तहत भी कई सारी सिटीज़ जो इंडिया में है वो पानी अवेल कर पा रही हैं। ये पाथ ब्रेकिंग होगा ना केवल इंडिया के लिए बल्कि वर्ल्ड के लिए। इसके काफ़ी अच्छे इकोनॉमिक रिटर्न्स होंगे कि जो नदियों के किनारे की ज़मीन है वहाँ पर जो एक्वाफर में पानी है उसका इस्तेमाल किया जाए, वो साफ है, पोल्यूशन फ्री है, उसका इस्तेमाल हम लोगों को पानी पिलाने के लिए कर सकते हैं। जो अदर सोर्स हो सकता है अनपोल्यूटेड वाटर का, नेचुरल मिनरल वाटर का, वो है फॉरेस्ट के नीचे का जो एक्वाफर है वो, वहां पर हाईएस्ट इंटरनेशनल क्वालिटी का वाटर आपको मिलेगा। अनपोल्यूटेड रेनफॉल होता है, जब पानी बरसता है तो उसमें तो कोई पोल्यूशन होता नहीं है, वो इन जंगलों में गिरता है, जिसके बाद ह्यूमस, पत्तों के जो कवर होते हैं जंगलों में जो जमीन के ऊपर, उनके जरिए वो धीरे धीरे परक्यूलेट होता है, पास होता है और जमीन में न्यूट्रिएंट्स के साथ जाता है। उसके बाद कई सारी चट्टानों से होकर गुजरता है और कई तरीके के मिनरल्स अपने आप में समेट लेता है। उसके बाद ये अंडरग्राउंड एक्विफर्स में जाके जमा हो जाता है। जो नेचुरल मिनरल वाटर है इस आधार पर ये बहुत ही हाई क्वालिटी का होता है, आप इसे नेचुरल मिनरल वाटर कह सकते हैं। और ये जो हाई क्वालिटी नेचुरल वाटर है ये बिल्कुल प्योर होता है पीने के लिए। ऐसा पानी 2 से 3 लीटर पर डे की जरूरत होती है।
ज़्यादातर देश इस सोर्स ऑफ वाटर को अभी भी इस्तेमाल नहीं कर पा रहे हैं। इंडिया की बात करें तो इंडिया में लगभग हर सिटी में कहीं ना कहीं ये सोर्स आपको मिल जाएगा। वेस्टर्न और ईस्टर्न घाट में जो स्टेट्स आते हैं वहाँ पर ये पानी फॉरेस्ट एक्विफर में अवेलेबल है। अरावली में भी इस तरीके के पानी की इस क्वालिटी के जो पानी है या मिनरल वाटर है वो आपको अवेलेबल मिल जाएगा, जो राजस्थान की कई सारी सिटीज़ की आवश्यकताओं को पूरा कर सकता है। हालांकि इस वाटर का इस्तेमाल करते हुए हमें इस बात का ध्यान देना होगा कि हम नेचुरल एक्वाफर को डैमेज ना करें, उतना ही पानी निकालें जिसे हमारी जो अर्थ है वो रीजनरेट कर सके। हमें इस पानी को कंजर्व करते हुए यूज़ करना होगा and that will be the only solution for the future, ताकि हम हेल्दी और साफ पानी अवेल कर सकें।
इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.